चीनी मिल चालू होना जो इस्थिती अभी है उसी स्थिती को देखके कोई कल पनाने कर सकता हम भी नहीं कर सकते कि ये चीनी मिल चालू होना जो इस्थिती अभी है उसी स्थिती को देखके कोई कल पनाने कर सकता हम भी नहीं कर सकते कि ये चीनी मिल चालू होना जो इस्थिती रहें अपनी अबाज को बुलंद करने के लिए आखिकार देखना होगा उनकी अबाज कहां तक पहुंशती है नितिश कुमार जी और उनके सासालकार में लोग की उमीड जबी और लगा की बनमंखी का चीनी मिल खुलेगा लेकिद यहां सियासत चालू हो गई और ये बनमंखी चीनी मिल चुनावी मुद्दा भी बन गया चुनावी मुद्दा अब नहीं आप जमीन पर काम हो और काम करना पड़े है आजों सच दिखाते हैं छुपाते नहीं बिहार के पुर्ण्या जिले के बनमंखी में खड़ा एसिया का सरवाधिक चर्चित चीनी मिल आपको बता दें बनमंखी चीनी मिल अक्सर नेताओं के लिए वोटों का किंद्र रहा है और खूब राजनिती हुई है सभी सरकारों ने इस पर खूब राजनिती की और सभी सरकार के मंतरी विधायक ने यहां आकर लोगों के भरोसे को लूटा भी है जी हाँ लोग यहां कंगाल होते रहे किशान गडिब से और गडिब होते चले गए रोजी रोजगार छीन गया लोगों का पलायन होने लगा लोग दिल्ली पंजाब के रास्ते जाने लगे और तो और कुछ ने तो जिस्म फरोसी को अपना धन्धा बना लिया यूँ लुटता पिड़ता रहा है बनमनखी का चीनी मेल एक बार फिर से सरकार ने उम्मीदे दी बियाडा को जमीन देकर उम्मीदे दी यहां तमाम उद्योग मंतरी पड्यावनन मंतरी तमाम मंतरियों ने आकर यहां आस्वस्त किया कि यहां की जमीन पर उद्योग धन्धे खड़े होंगे रोजी रोजकार विक्सित होगा चुनावी मुद्दाव नहीं आप जमीन पर काम हो और काम करना पड़े तो ये मृत प्राय चीनी मिल है इसके विश्रे में इसके सुधु को लेने वाला कोई नहीं था उसमें हम लोग अभी आये है तो इसमें समय लगेगा थोड़ा सा नजाने वद दिन कव आएगा आपको बता दें चुनाव करीव आते ही वादों की ज़ड़ी से लग जाती है और फिर चुनाव जाने के बाद लोगे से भूल जाते है भूली बिस्री बाते हो जाती है दुख तो तब होता है जब चीनी मिल सिर्फ मुद्दा बन कर रह जाता ह आपको बता दें कि पुर्णिया में एयरपोर्ट की मांग लेकर मिधला यूनियन आगे आया हरताल की सरको पर बैठा और अंतता सरकार और शंसत तक बाते गई और पड़िनाम यह है कि अब पुर्णिया में एयरपोर्ट बनने के सभी रास्ते खुल गए है आपको बता दें उसी मिधला यूनियन ने जन आंदोलन छेड़ दिया है हस्ताक्षर अभ्यान आरम किया गया है तमाम युवाओं तिशानों गरिबों रोजगार चाहने वालों लोगों को एकर्तित करने का एक प्रयास जारी हुआ है ताकि बनमनखी के चीनी मिल खड़ी ह हो सके यहां उद्योग दंदे खरे हो सके देखे हमारे विशेश शम्वादाता गौरण गुटा की खास कवरेज बनमनखी के चीनी मिल बंध होना से लोग यहां के मज़़ूर पलायन भी कर गया है आपको पता दे एक समय था यहां जब यह चीनी मिल चालू था लोग हजार होनग वहां की अब भी शार्कार में आए नितीस कुमार्जी और उनकी साष चीनी मिल यहां यहां की स्यासत चालू हो गई और यह बनमनकी चीनी मिल चुनामवई मुद़ा भण गया आपको बता दे कि बिहार सरकार के दो-दो मंतरी यहां पहुचे थे और उन्होंनों जंता से वादा किया था कि बर्मन्खी के चीनी मिल्क खुल जाएगा भूमी पूजन किया जाएगा नारियल फोरा जाएगा लेकिन अब तक ये चीनी मिल्क खुल नहीं हुआ है जी हां शालू नहीं हुआ आप देखें कि इस तरह ये चीनी मिल्क खंडर में तब्दिन हो चुता है तो यहां से ये पाट पुर्जित से वो दिनों दिन दिखता ज लेकिन अब वह उमीद नहीं लग रहा है कि चीनी मिल्क खन्डर हो चुका है लेकिन लोग से लड geh लिन देखें इसनलीिक जाता थे लोग उसके पीछे दोड़ते थे लोग उसकी पीछे इसलिए दोड़ते थे गन्ने का स्वाद ले सके लेकिन अब वो गन्ना भी लोग को नसीब नहीं होता है साइद की कुछ जगों पी मिलता हो जब लोग छेती करते मिलता है लेकिन अब वो नसीब नहीं होता है कारण था लगातार आवाज उठाने लगे आज बन्मन्की की जनता और विभिन संगठों के द्वारा आज बन्मन्की की चीनी मिल को शालूप करने एक परियास को लेकर यहां पहुंच रहें अपनी अवाज को बुलंद करने और उनका कहीं ने कहीं लगता एक पर्यास धीरे-धीरे सफल होता ही जा रहा है आप वो बनमनकी पहुंचे क्योंकि उनका जनम स्थान बनमनकी की निवासी है उन्होंने एक नजर इस पर भी डाला उन्होंने कहा कि बनमनकी का ये चीनी मील क्या पता हमारे एक परियासे यहां की जनता के परियासे चीनी में उन्हा चालू हो जाए आप वो देखना होगा कि उनके परियासे बनमंखी की परियासे की जनताओत की परियासे क्या बनमंखी की चीनी में चालू होता है या फिर एक चुनाओ के समय में फिर से इसे चुनाओ मुद्धा बना जाएगा लेकिन आपको हम यहां बताना बहुत जोरुश समझेंगे कि बिहार सरकार के दो-दो मंदरी जबायते बिधान समाच चुनाओ था उस समय में और उन्होंने कहा था कि मुंबई की टीम आई हुई है मुंबई की टीम आई है और यहां पर किसी परकार के उध्यों खोलेंगे लेकि आज तो जो खुला नहीं है बनवनखी की बंद पड़ी चीनी मिल हमेशा चुनाओ बना जिया आज आप लोग पहुंचे हुए हैं क्या कुछ कहना चाहेंगे देखे यह बिड़मना है हम लोग की कि हम लोग इतना अच्छा जो हमारे हां हमारी विरासत थी ओध्योगिक विरासत कह सकते हैं उसको हमारे पुर्वजों ने बंद होने दिया और बंद हुआ उसके बाद कोई किसी प्रकार का कोई प्रतिकार नहीं लेकिन आज जो यह समय आप देख रहे हैं 2022 का है लगबग 20 वरस से ज़ादा हो चुका है चेली इनकों बंद हो तो आज बेकारी लोगों के पास बेरोजगारी और युबा जो पढ़ लिख रहे हैं तो वो देखते हैं कि हमारे पास कितने इंदस्ट्रियल मतलब बिरासत थी और उसका आज क्या हो रहा है तो इस सम्मंध में युबाओं ने ठाना है और मिथला स्टूडेंट युनियन क का एक पहल है अभी आपने एरपोर्ट पर देखा होगा हम लोगों ने जवरत दस्त तरीके से संघर्स किया और उस संघर्स का नतीजा है कि आप जल्दी से पूर्णिया वासी उरान भरेंगे तो आज एक बार फिर से आज नहीं एक महना पहले भी हम लोगों ने एक बैठक किया था और अभी भी हम लोग एक बैठक किये हैं और इस बैठक में बड़ा सांतिपूर्ण तरीके से निर्मे हुआ है कि प्रॉपर चैनल के तहत हम लोग इस आंदोलन को आगे बढ़ाएंगे पहला इसका स्टेप होगा हमारा कि हम अभी 50,000 लोगों का 20 दिन में यानि 20 म माई से 10 जून तक लगातार हम लोग हस्ताक्षर अभ्यान चलाएं लोगों का हस्ताक्षर लेकर के जो है संबंधित विभाग को आपको द्योग मंत्री को मुख्य मंत्री को प्रधान मंत्री को भेजा जाएगा और उस पर अस्पष्ट वे में लिखा होगा कि एक महीने के अंदर हम लोगों को कोई साकारात्मक कार्य दिखना चाहिए प्रतिक्रिया नहीं अस्वासन कार्ज यदि एक महीने के अंदर दिखता है तो हम लोग उसमें सहयोग करेंगे जो भी अस्थानी लोग है यदि कार्ज नहीं दिखता है तो पूरा बन्वनक्षी बड़ी जोर स प्रतिकार करेगा इस बात को लेकर के कि चुनावी मुद्दा अब नहीं अब जमीन पर काम हो और काम करना पड़े इसके लिए मितला स्टुडेंट यूनियन आगे आया है समाज के लोगों से मिल करके सभी ले रहा है तो बहुत अच्छा सपोर्ट मिल रहा है पिछला मीट हस्ते प्यादमी अकेला ही है बाद में कारवा बनता है तो धीरे धीरे हम लोग अभी हस्ताक्षर अभियान चला कि जो ये मृत प्राय चीनी मिल है इसके विश्रे में इसके सुध को लेने वाला कोई नहीं था उसमें हम लोग अभी आये है तो इसमें समय लगेगा थोड़ साल के अंदर बनमनखी के इस धर्ती पर जहां पर हम लोग खड़ा होके बाइट दे रहे हैं साइध हमको परमीशन लेकर आना पड़े यह स्तिति होगी अच्छा हाली की दिनों में आपने देखा होगा के नगर में एक फैक्ट्री का उद्धाटन हुआ तो होना चाहिए क् बिल्कुल पहली फैक्ट्री थी इंडस्ट्री क्योंकि पूर में भी विधान सवा चुनाव हैं यहां पर दो दो बिहास रगर मंत्री पहुँचे विदे उन्होंनों आसवसन दिया तब लोगों को कहा था कि यहां पर जल्द ही चनी मिलका से लानास किया जाएगा जिस कमपणी का नाम वो बता करके कह रहे थे कि यहां उसको बेच दिया गया उसको बना दिया गया उसका क्या भी रासत है इस जिनुस्तान में कहीं कुछ नहीं मिलेगा आपको तो टोटली फेक चीज था जनपरतिनी दी ने सिर्फ हामेसा हमारे बोली वाली जनता को ठगा ठगने का काम किया है लेकिन अब जनता युबा सभी लोग समझ रहें इस बात को कि चीनी मिल पर आप नो टंकी नहीं और चीनी मिल पर समय ऐसा आने जा रहा है हम लोग आपस में ऐसा समय यहां लाने जा रहे हैं दो-चार महिना के अंदर कि इस इर्द इर्द जन परतिनी दिखाई नहीं देंगे आपको डर से क्योंकि उन्होंने कुछ किया ही नहीं है यह आप यहां प्रतिकार करना चाहेंगे कि बनवन्खी का ओद्योगिक एतिहासिक विरासत है इसको पुनर संदरहित संरक्षित करने के आवे सकता है सभी लोगों को जात पात रंग पार्टी प पर आपको मंच मिले माइक मिले तो चीनी मिल के लिए शिनीं के लिए लिखिये जरूर है साल वर के अंदर संदल कर सकता हम भी नहीं कर सकते यह क्यों आप लेकिन जितनी भूमीं हमारे पास है यहा एक इंदश्ट्रियल शेक्टर अच्छाइफ Inde republic आप अदियाना जाईए वहाँ एकाज सो एकर में इंडस्ट्रियल एरिया हो जाता हुसमें 22nd sector होता है sector 10, 22nd, इस तरह से होता है industry, तो उस तरह का हमारे पास land है और इस land को आगे बढ़ाने की आब सकता है, प्रमोट करने की आब सकता है तो जब तक छेत्र के लोग प्रमोशन को आगे नहीं आएंगे, जब तक वो इसकी बात नहीं करेंगे, तो हमको नहीं लगता हम लोग के 20 साल, 25 साल से बात में किये चीनी मिल का, तो हमारे जन परते थी, हमारे दूप्ती नक तुनास को समझते, सिर्चुनाओं के समयम बोलते आदेश, कुछ आधिकारी यहां पर पहुंच कर आए भी थे, लेकिन जिला आधिकारी महुदे का ट्रांसफर हो गया साइब, इसलिए बीच में यह मसला रुप गया है, कल परसों से आपको दिखने लगेगा कि अतिकरमन के लिए यहां काम हो रहा है, हम लोग इसको चरनव जिसमें 50,000 हस्ताक्षर हम लोग लक्ष रखे हैं, उसके बाद उस हस्ताक्षर को हम लोग संबंधित विभाग को सोपेंगे, और उसमें 30 दिन का हम लोग अल्टीमेटम विभाग को देने जा रहे हैं, और 30 दिन में यहां पर कोई साकारात्मक कारवाई नहीं दिखती है, पेपर में नहीं, सोसल मीडिया में नहीं, अन ग्राउंड कोई साकारात्मक कारवाई नहीं दिखती है, तो फिर सिधा समझा जाएगा कि सरकार की मनसा बनमन्की के तरफ नहीं है, बनमन्की के जनता रोड पर होग अबिनास कुमार मिस्रा, जिलाद्यक्ष मिथला इस्टु द्वारा किये गए प्रयासों को सहरवास्यों में खूब चर्चा भी हो रही है और शमर्थन देने की बात भी, अब देखना यह है कि आखिरकार कमाम लोगों के यह सहयोग और समर्पन के बाद बनमन्की का यह चीनी मिल का काया कल, कब और कैसे होता है, बने रही हमारे साथ और हम हर ख़बर को अपडेट लेकर आपने शामने आते रहेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले, तो आज के लिए तना ही हमारे साथ बने रहे हैं और खुद को रखें अपडेट तो देखते रहें अनभवियां के लिए और हां पढ़िये भी अनभवियां के अ